देखने के बावजूद भी तकलीख को समझता रहे हैं कोई जादे को इतना दर्द है फिर भी मुश्कुराती हूँ अपोई में सबसे ज्यादे खास होता है कहां कि एक लड़की के लिए सबसे ज्यादे खास क्या होता है सादी के बाद पती है कर दो कर दो कि लोग कहते हैं कि लोग कहते हैं महरारु बढ़ाई मुखन आए करें चाहिए अरे का सबसादी के बाद एक को बार ना करें चाहिए कर दो कि बाद फ्रहाने पढ़ाई कर चाहिए अरे ख़लाने बहुं बहुत घज़़ा सके बददा बददा पहलाने हैं चैक तब फ्रहाने कर फोलाने ओने नहीं देंगे वोज़े में आता है कि अपने गर्ती पोही बार्त पुरुष, दूसरे के घर करता हूँ, और ते करती। क्यों? रीजन मता हूँ, रीजन ये होता है कि अरे हुकरिया भरा के हुज़ानी, तब ना बकवक पकपक कही रही हैं, बोल, पागल है है, बोल, रीजन ये होता है, पाथे पूल जाता है, अकेली रहती है और पहले वो अपने पती को ही बताती ही, पहले वो अपने आदमी को ही बताती ही कोई बार्त, लेकिन आदमी जरूरी नहीं समझता है उन हो की बातों को सुनन ना संचाने को क्यों के रिचे उना संचाने लगेगा, क्या है? लग गय कोई बात ने इतना लगता रहता इस रहा हो इस हैं मार्ण ना लिखा ए यो मर्द लिखाये को दरद लो थे तुम भी कुछ बती है आदमी सबने पत्कार पुछा चाहिए वह झोड़ा की बीकार की बात लेके बैसा रहे उसकी बेकार की बात ही सुन लो भोड़ी कि अधार दिसे नहीं के दिए गास जोता किया अवय लाए करें चुलिया पीजिए कोई इन दो है इस अर गार से बादे बात जो घर के बात दो हो या खलाने भाभी ताने चैना कई अधार है नहीं के दो आ स्कारिव करें इस तो फालते हुआ निकला पड़ा पंटिर वेकरी क अगर महीं पुरुस यानि पतिडेव, अगर महीं समझा दे तो मैं गारंटी के साथ क्या रहे हुं, परनो और अवरत अपने पाद के उसका हमें नहीं करें, लेकिन आदमी वही तान टपड़ की जाने तो क्या करना है, उनका क्या थरा द्हूं कि अगे आएगा, उनका क्या थ कारे? कारे? लाक? बनका देए